एक बहुत ही मशूर कहावत है कि हर काम्याब इंसान के पीछे एक इस्त्री कहात होता है और समय समय पर ये बात सच भी हुई है इस बात के अक्सर तमाम उधारण भी देखने और सुनने को मिल जाते हैं राजस्तान की राजनीती में भी इस बात का एक जीता जाता एक्जामपल है सचिन पाइलेट नवस्कारा देखना शुरू कर चुके हैं राजस्तान समवार सचिन पाइलेट राजस्तान की राजनीती में जितनी मजबूती से खड़े हैं उतनी ही मजबूती के साथ उनके साथ खड़ी हैं दो मैलाएं जिनका नाम है रमा पाइलेट और सारा पाइलेट जैसा कि हर माँ अपने बच्चे से बेहत प्यार करती है बच्चों की खुशी के लिए जमीन आस्मान एक कर देती है वैसे ही सचिन पाइलेट को राजस्तान की राजनीती में मजबूती प्रदान करन सारा पाइलेट बेशक उन लोगों में से नहीं जो सचिन पाइलेट को खुलकल समर्तन दे रहे हैं पर सारा पाइलेट का नाम लोगों में सबसे उपर आता है जो सचिन पाइलेट के साथ तब से मजबूती से खड़ी थी जब कोई और सचिन पाइलेट के साथ खड़े होने से भी कत्रा रहा था सारा सचिन पाइलेट भी देश के उस राजनितिक परिवाद से संबंद रखती है जिसने कई दशकों तक शक्री राजनिती में अपनी एहम भूमिका निवाई ऐसे में सारा भी राजनितिक दाव पेचों से अच्छी तरह वाकिफ है और यही कारण है कि जब सचिन पाइलेट ने अपने हग के लिए आवाज बुलंद की थी तो सारा पाइलेट ने सचिन पाइलेट की आवाज बनकर सोशल मीडिया हैंडल्स को अची तरह समाला था साथ ही उनके विरोधिया द्वारा उठाए जराए हर सवाल का करारा जवाब भी दिया था और यही कारण है कि सारा पाइलेट तब भी मजबूती के साथ सचिन पाइलेट के साथ खड़ी थी जब उनके साथ ना तो कोई उनकी सरकार थी ना ही लोग थे जो रेलियों और मंचों में पाइलेट का हैथ पकड़ कर उनके साथ उने का दावा करते थे रमा पाइलेट का नाम भारत की उन महिलाओं में से आता है जो राजनीती के साथ साथ अपनी समाज सेवा के कारण जानी जाती है रमा पाइलेट ने उस वक्त भी एक मजबूत करदार निबाया था जब स्वर्गे श्री राजेश पाइलेट ने एरफोर्ट छोड़ कर राजनीती में आने का फैसलेक किया था राजेश पाइलेट पर लिखी बहुत सी किताबों में इस बात का जिक्र है कि राजेश पाइलेट को इंद्रा गांधी से पहली बार एरफोर्ट पर मिलवाने में भी रमा पाइलेट का एक मजबूत करदार था जब राजेश जी पाइलेट को भरतपुर से पहली बार चुनाव लड़ने का आदेश प्राप्त हुआ उस समय रमा पाइलेट ही थी जो राजेश पाइलेट में हिम्मत फूकने में जरा भी कमी नहीं रख रही थी ये बात सभी जानते हैं कि रमा पाइलेट का सोनिया गादी के साथ बहुती खास रिष्टा हुआ करता था दोनों को एक दूसरे की बेने कहकर लोग पुकारने लगे थे और अब भी रमा पाइलेट का 10 जनपत परवाही कद है जो पहले हुआ करता था तो अब जब सचिन पाइलेट मुसीबत में है रमा पाइलेट एक बार फेड़ से उसी मजबूती के साथ सचिन पाइलेट के साथ खड़ी है जिस मजबूती के साथ वो राजिश पाइलेट के साथ खड़ी थी और यही साथ सचिन पाइलेट को एक मजबूती प्रदान करता और साथ ही उनमें आत्में विश्वाज भी फोग देता है कि जल्दी सब कुछ बहुत बैतरी नहीं हो जाएगा वहीं सारा पाइलेट भी सचिन पाइलेट का हाथ पकड़कर और वक्त मजबूती के साथ खड़े रहती है और यह साथ जरूर कर देते हैं कि समय चाहे कितना भी कि अच्छा हो या बुरा क्यों नहीं हो जाए पर सचिन पाइलेट को वह किसी भी हाल में अकेला नहीं चोड़ेंगी और जब एक इंसान के पीछे एक नहीं बल्कि दो-दो महिलाओं का हाथ होता है तो उसे काम्याभी के शिकर को चूमने से कोई नहीं रोग सकता यहती रा राजिस्तान की राज़निती में अपडेट रहने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल राजिस्तान समवाद को सोचा है? नहीं? तो आपको सोचना चाहिए चाहे आप फ्रूलाइंसर हो या आपका स्मॉल बिजनेस हो या फिर हो मल्टिनैशनल कमपनी आपको अपने बिजनेस बढ़ाने के लिए दो चीजों की आवशक्ता है सोचे, ओनलाइन कस्टमर आपकी वेब साइट पे आता है और उसे आप अपने प्रॉड़क्ट्स के बारे में एक अच्छे से वीडियो के साथ बताते हैं जिससे आपका प्रॉड़क्ट अलग-अलग सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म से कस्टमर को अट्रेक्ट कर सकता है इससे आप अपने साइट पे ट्राफिक को इंप्रीज कर सकते हैं जो आपकी सर्च एंजिन से आपकी SEO रैंक को इंप्रूब करता है आपकी प्रॉड़क्ट को संजाने के लिए स्पोक्स पर्सन आपकी मदद करेगा मिशी मीडिया सलेशन्स देता हैं आपको एक अच्छा वीडियो एडवर्टाइजमेंट मिशी मीडिया सलेशन्स आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए अपने प्रॉड़क्ट्स को आगे बढ़ाने में मदद करेगा वो भी बिलकुल किफाईती दामों में तो फिर देर किस बात की आज ही कॉन्टैक्ट करें स्क्रीन पर दिये गए नमबर पर